गुरुत्वा कश्ण भाग 5 धको अने दबाण अगावना वीडियो मा आपने द्रव्यमान तथा वजन विशे जानिऊं आ वीडियो मा आपने धक्को तथा दबाण विशे जानिशुं मानीलो के तमे कोई रण मा उभाचो अने तमारा पग रेती मा अंदर गुसी जाई छे अने हवे रेती पर सुई जाओ तमे जोशों के तमारू शरीर एटलू अंदर नथी जत्तु बन्ने परिस्थितियो मा रेती पर लागतु बढ आपना शरीर ना भार बराबर छे आपने जोयू छे के भार एब बढ छे जे लंब रूप निचेनी तरफ कार्य करे छे तेथी अहीं बढ रेती पर लंब रूपे कार्य करे छे कोई वस्तुनी सपाटी मने लंब रूपे कार्य करवा वालो आ बढ धकको कहवाई छे बढ ने जेमज धककानो एसाई एकम न्यूटन छे परन्तु तमे जेरे रेती पर उबा हता तो केम अंदर उतरवा लाग्या अने सुई गया तो केम नहीं आने सारे रेती समझवा माटे बिजो उदाहरन जोई ये छिए शुन तमे क्यारे ड्रोएंग पिनोनी मदत्ती कोई चार्टने बुलेटीन बड पर लगाव्यो छे तमारे ड्रोएंग पिननी उपरनी सपाटी पर बड लगाडवू पडशे ड्रोएंग पिन पर आ बड बडने सपाटीने लंब रूप कार्य करे छे पिन्नी टोच ध्वारा आ बल अपेक्षा प्रमाने ओच्छा क्षेत्रफण पर लागे छे। हवे समझ ये छिए कि धक्कानों सिधांद दबान साथे केवी रिते संबंध दरावे छे। आपने फरीथी रणना उदाहरण पर जईए ज्यारे तमे रेती पर उबा हता अने सूता हता ज्यारे तमे रेती पर उबार हो छो त्यारे बल तमारा पगना ख्षेत्रफण नी बराबर ख्षेत्रफण पर कार्य करे छे। अने जियारे तमे रेती पर सुतेला चो त्यारे बड तमारा शरीर ना क्षित्रफण ना बराबर क्षित्रफण पर कार्य करे चे बिजी अवस्था मा संपर्क मा आवा वालू क्षित्रफण वधारे चे जेथी अलग-अलग छित्रफळ पर सर्खा मुल्य वाड़ा बढ़नी असर अलग-अलग थाई छे बन्ने अवस्थावों मा धक्को समान छे परन्तु त्यानी असर जुदी-जुदी छे आ रिते आपणे आ निश्कर्ण काड़ी शक्ये कि धक्कानी असर शित्रफळ पर आधार राखे छे जेना पर ते कारिय करे छे धक्कानी असर त्यारे वधारे होई छे ज्यारे ते शित्रफळ ओचू होई छे जेना पर कारिय करे छे प्रती एकम शेत्रफ़ पन लागता धक्का ने दबान कहे छे दबान बराबर धक्को भाग्या अक्षित्रफ़ अगावना समिकरण मा धक्को तता क्षित्रफ़न नो एकम मुकुआ थी दबान नो ऐसा एकम निूटन प्रती मिटर स्कुर्वेर मले छे वईग्नानेक ब्लेज पास्कलना सुन्मान मा दबाणना एसाई एकमने पास्कल कहे छे तेने पी ए तर्शावमा आवे छे हवे समझ ये कि दबाण प्रवाही पदार्थो पर केवी रिते कार्य करे छे नकर्नी जेम प्रवाही मा पण वजन होई छे ते जी पण वाशन मा राखवामा आवे छे तेना आधार तथा दिवाल पर दबाण लगावे छे हवे जोईये कि आ आपणा आगणना विशय उत्पलावक ताथी केवी रिते संबंधित छे लोखंड अने श्ठिल्थी बनेलू मोट्टु जहाज पाणी पर केम तरे छे जेरेके एक नानी स्वय पन पाणी मा डूभी जाय छे हवे आबनने घटनाव मा उत्पलावक तानी भूमी का समझवा माटे आपणे एक प्रवरूत्ती करिये एक बंध ढाकनावाला प्लास्टिक नी बोटल ने पाणी थी भरेली डूल मा डूभाडवानों प्रयत्न करो तमे जोशो के बोटल पाणी नी सपाटी पर तरवा लाक्षे बोटल ने पाणी मा डूभाडवानों प्रयत्न करो अने तमने एक उपरनी तरफ लाक्ता बढ़नो अनुभव थशे बोटल ने डोलना तड़्यास उधी लई जाओ अने त्याने छोड़ी दो तमे जोशो के बोटल फरी थी उच्छडीने उपर आवे छे अने पाणी पर तरवा लागे छे शूँ गुरुत्वा कर्षन बढ़ बोटल पर कार्य नथी करतू आ उच्छडीने पाणीनी सपाटी पर केम आवी जाई छे बोटल पर लागतू गुरुत्वा कर्षन बढ़ निचे नी तरफ लागे छे अने पाणी उपर नी तरफ एक बढ़ लगावे छे जेना परिणा में बटल पाणी नी सपाटी पर तरे छे एटला माटे आपने एक निश्कर्ण सोधी शक्ये के बटल पर लागवा वालू पाणी नू बढ गुरुत्वा कशन बढ थी वधारे छे आपने शीखी गया छिये के कोई वस्तुनु वजन त्यना पर लागतु गुरुत्वा कर्षन बढ होई छे आ रिते आपने कही शक्ये छिये के बटल पर पाणी थे लागतु उपरनी तरफ बढ त्यना वजन करता वदू होई छे उपरनी तरफ लागतु आ बल उत्पलावक्ता बल एटले के उत्पलावक कहवाई छे अने आ गुणने उत्पलावक्ता कहे छे हवे आ सम्मझुवा माटे आपने एक प्रवृत्ती करिये के कोई वस्तु पाणी मा राखवाती केम डूबे छे के तरे छे एक पाणी थी भरेलो ग्लास लो हवे पाणी नी सपाटी पर सर्खा द्रव्यमान धरावतो मुझनो टुकडो अने खिल्ली लो तमे जोशो के खिल्ली डूबी जाई छे परन्तु मुझनो टुकडो पाणी पर तरे छे आवो बन्ने वस्तो नी गंता जुदी जुदी होवाने कारणे होई छे गंता ने वस्तो ना एकम कद्दीट दर्थी व्याख्याइत करवामा आवे छे एनो एसाई एकम किलोग्राम प्रति मिटर क्यूब छे बुछनो टुकडो तरे छे कारण के तेनी गंता पाणी नी गंता थी ओची छे जेनो मतलब बुछ पर लागतु उत्पलावक बल बुछना वजन थी वधारे छे ज्यारे खिली डुबी जाय छे कारण के तेनी गंता पाणी नी गंता करता वधारे छे जेनो मतलब खिली पर लागतु उत्पलावक बल खिली ना वजन थी ओचू छे चू तमे क्यारे मृत सागर विशे जानियो छे आ तोलावना पाणी मा मिठानु प्रमाल वधारे होय छे तेथी तेना पाणी नी गंता एट ली वधारे होय छे के माणस्मन तरी शके छे पर नतु तेमने ध्यान राकुजोय है के पाणी तेमना मढा मढा मन न जाय कोई वस्तुना डुव्वामा अने तर्वामा गंतानी शुव भूमिका छे आ सम्मजवा माटे आपने एक सादो प्रयोक करिये पाणी थी भरेला बे गलास लो पहला गलास मा एक द्राक्ष नाखो अने बीजा गलास मा पहला थोड़ू मिठू अगाडी अने पछी एक द्राक्ष नाखो तमे जोशो के पहला गलास मा द्राक्ष डुबी जाई छे जेरे बीजा गलास मा द्राक्ष तर्वा लागे छे पहला गलास मा पाणी नी गनता द्राक्ष नी गनता करता ओची छे जेथी डुबी जाई छे परन्तु बीजा गलास मा पाणी अने मिठा ना द्रावन नी गनता द्राक्ष नी गनता करता वदू छे ते थी द्राक्ष तर्वा लागे छे હવે કોઈ વસ્તુના વજનમાં શું પરિવર્તન આવે છે જારે તેને કોઈ પ્રવાહીમાં ડુબાડવામાં આવે આ જોવા માટે આપણે એક પ્રયોક કરીએ એક પથરનો ટુકળોલો અને ત્યને દૂરીની ની મદત્થી સ્પરીં કાટ નુ અવલોકન કરો હવે ત્યને પાણી ના ગલાસમાં ડુબાડો હવે સ્પરીં કાટા નુ અવલોકન નંધો તમે જોશો કે અવલોકન માં થોડી ઘટ આવી છે જેનો મતલબ પત્થરના વજનમાં ઘટાડો આવ્યો છે એવુ એટલા માટે કેમ કે પત્થર પર ઉપરની તરફ એક બળ કાર્ય કરે છે આપણી જાણ્ય છેએ કે ઉપરની તરફ લાક્તુ આ બળ ઉત્પલાવક બળ છે પરંતુ કોઈ વસ્તુ પલ લાક્તુ ઉત્પલાવક બળનું મુલ્ય શું છે ગ્રીક વઈગ્ણાનીક આરકી મિડિજે આ પ્રશ્ણનો જવાબ શોધ્ય હતો આરકી મિડિજને જવાબ ત્યારે મળયો જ્યારે તેમણે જોયું કે નાહવાના ટબમાં ગુસ્યા પછી ટબનુ પા પ્રવાહીમાં ડુબાડવામાં આવે ત્યારે આ વસ્તુ પર ઉપરની તરફ એક બળ કાર્ય કરે છે જે વસ્તુ ખસે ડાયલા પ્રવાહીના ભાર બરાબર હોઈ છે આરકી મીડિજનો સિધાન્ત ગણી વસ્તુ ઉપર લાગુ પડે છે જેમ કે સબમરીન અથવા તેની રચનામાં તેમ જ ડીજાઈન બનાવા માટે દુધની શુધતા માપા માટે લેક્ટમીટરમાં તથા દ્રવ્યોની ગંતા માપા માટેના હઈડ્રોમીટરમાં એક વસ્તુ પાણીમાં ડુબી જશે અથવાતો તશે તે તેની અને પાણીની ગંતાની તુલના કરવાથી આપણી શોધી વસ્તુની ગંતા અને પાણીની ગંતાનો ગુણોતર આ વસ્તુની સાપેક્શ ગંતા કહવાય છે સાપેક્શ ગંતાનો કોઈ એકમ હતો નથી કારણ કે તે સરખી રાશ્યોનો ગુણતર હય છે આ વીડ્યો માં આપણે ધકો અને દબાણ વિશે જાણીં